Hello friends, I am Yukta, welcome back to your YouTube channel economics aasaan hai। Guys आज हम पढ़ने वाले हैं arithmetic mean को इन continuous series. गाइस इससे पहले हम arithmetic mean को इन इंडिविजुअल सीरीज और डिस्क्रीट सीरीज पढ़ चुके हैं। Continuous series क्या होता है, इसमें हमें ClassInterval दे रखी होती है कि zero to ten, ten to twenty, twenty to thirty, thirty to forty, forty to fifty. Continuously क्या दे रखी होती है, सीरीज दे रखी होती है, ClassInterval दे रखा होता है कि ज़ीरो टू टेन के बीच में सिक्स स्टूडेंट्स के मार्क्स हैं, टेन से ट्वेंटी के बीच में फाइव स्टूडेंट्स के मार्क्स हैं, ट्वेंटी से थर्टी के बीच में फोर स्टूडेंट्स के मार्क्स हैं, थर्टी से फोर्टी के बीच में थ्री स्टूडेंट्स के मार्क्स हैं और फोर्टी से फिफ्टी के बीच में टू स्टूडेंट्स के मार्क्स हैं। अब यहाँ पर एक चीज़ आती है कि ज़ीरो टू टेन के बीच में सिक्स स्टूडेंट्स के मार्क्स है, बट एग्जैक्टली कितने मार्क्स है ये कैसे पता लगाए? तो इसके लिए हम क्या कर लेते हैं, ClassInterval की MidValue निकाल लेते हैं। अब MidValue कैसे निकलती है, MidValue क्या होती है, L one plus L two upon में टू। अब ये एल वन क्या होता है, एल वन क्या होता है, ClassInterval की लोअर लिमिट को हम एल वन बोलते हैं, और एल टू क्या होता है, ClassInterval की अपर लिमिट को क्या बोलते हैं हम, एल टू बोलते हैं। जब हम लोअर लिमिट और अपर लिमिट का एडिशन करते हैं और डिवाइड करते हैं टू से, तो निकल के आ जाती है ClassInterval की MidValue. तो लोअर लिमिट क्या है ज़ीरो, अपर लिमिट क्या है टेन, प्लस कर देंगे, डिवाइड कर देंगे टू से, आंसर आ जाएगा क्या फाइव। फाइव क्या है, MidValue है। ज़ीरो टू टेन के बीच की क्या आ गई, MidValue फाइव। अब फाइव का मतलब क्या है कि सिक्स स्टूडेंट्स के फाइव मार्क्स आए हैं। बेसिकली निकल के क्या है Average, कि सिक्स स्टूडेंट्स के अगर हम इक्वली डिस्ट्रीब्यूशन करें तो हर स्टूडेंट्स के क्या है फाइव मार्क्स है। Frequency क्या करती है, रिपीटिवनेस को शो करती है कि फर्स्ट स्टूडेंट्स के भी फाइव मार्क्स है, सेकंड स्टूडेंट्स के भी फाइव मार्क्स है, थर्ड स्टूडेंट के भी फाइव मार्क्स है, फोर्थ स्टूडेंट्स के भी फाइव मार्क्स है और फिफ्थ स्टूडेंट के फाइव मार्क्स है और सिक्स स्टूडेंट्स के भी फाइव मार्क्स हैं। कि सिक्स स्टूडेंट्स के five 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 marks हैं, इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन को शो कर रहा है। Average हमने निकाला है कि एग्जैक्टली क्या है, सिक्स स्टूडेंट्स के फाइव मार्क्स है, रिपीटिवनेस को शो कर रहा है। सिमिलरली यहाँ टेन से ट्वेंटी के बीच में हम MidValue निकालेंगे, लोअर लिमिट क्या है टेन, अपर लिमिट ट्वेंटी, डिवाइड कर देंगे टू से, MidValue आ जाएगी क्या फिफ्टीन। देन ट्वेंटी और थर्टी के बीच में क्या है, ट्वेंटी लोअर लिमिट है, थर्टी अपर लिमिट है, टू से
डिवाइड कर देंगे, आंसर आ जाएगा ट्वेंटी फाइव, MidValue हो जाएगी ट्वेंटी फाइव।
थर्टी से फोर्टी, थर्टी क्या है लोअर लिमिट, फोर्टी क्या है अपर लिमिट, डिवाइड करेंगे टू से, MidValue आ जाएगी क्या थर्टी फाइव। फोर्टी और फिफ्टी, फोर्टी क्या है लोअर लिमिट है, फिफ्टी क्या है अपर लिमिट है, डिवाइड करेंगे टू से, MidValue आ जाएगी क्या फोर्टी फाइव। तो ये क्या आ गई हमारी mid value. Mid value basically क्या, जो हम डिस्क्रीट सीरीज में पढ़ रहे थे एक्स, वो निकल के आ गई क्या MidValue. बेसिकली हमने क्या करा, continuous series को कन्वर्ट कर दिया डिस्क्रीट सीरीज में, क्योंकि डिस्क्रीट सीरीज में क्या था, Frequency दे रखी होती है और एक्स दे रखा होता है। तो हमने क्या कर लिया, वही MidValue क्या है एक्स निकाल दिया कि जो फाइव है वो सिक्स बार रिपीट हो रहा है, फिफ्टीन है वो फाइव बार रिपीट हो रहा है, ट्वेंटी फाइव है फोर बार रिपीट हो रहा है और थर्टी फाइव थ्री बार रिपीट हो रहा है और फोर्टी फाइव टू बार रिपीट हो रहा है। Frequency क्या करती है, रिपीटिवनेस को शो करती है। तो हमने क्या करा, ClassInterval की MidValue निकाल के इस सीरीज को क्या कर दिया, बेसिकली कन्वर्ट कर दिया किसमें, डिस्क्रीट सीरीज में। डिस्क्रीट सीरीज में DirectMethod में क्या फॉर्मूला था हमारा कि सिग्मा एफ एक्स अपॉन में सिग्मा एफ। अब हमने बेसिकली एम क्या है, एक्स ही है, तो यहाँ पर हम सिग्मा निकालेंगे किसका, एफ एम का। फॉर्मूला हमारे यहाँ पर क्या हो जाएगा, सिग्मा एफ एम अपॉन में सिग्मा एफ। तो निकालते हैं हम एफ एम, मतलब एफ को मल्टीप्लाई कर देंगे हम मिडल वैल्यू से, MidValue से। सिक्स इंटू फाइव क्या होगा, थर्टी, फाइव इंटू फिफ्टीन क्या होगा, सेवेंटी फाइव, फोर इंटू ट्वेंटी फाइव क्या होगा, हंड्रेड, एंड थ्री इंटू थर्टी फाइव क्या होगा, वन ज़ीरो फाइव, एंड टू इंटू फोर्टी फाइव क्या होगा, नाइन्टी। सम कर देते हैं हम इसका, टेन फोर हंड्रेड। फॉर्मूले में पुट कर देते हैं वैल्यू। एक्स बार क्या है, arithmetic mean, sigma F M हमारा फोर हंड्रेड और सिग्मा एफ का हम सम निकाल लेते हैं ट्वेंटी, सिग्मा एफ है हमारा ट्वेंटी, कट कर देते हैं इसको, आंसर आ गया ट्वेंटी। Arithmetic mean आ गया in continuous series through DirectMethod, क्या आया ट्वेंटी, अर्थमेटिक आ गया हमारा ट्वेंटी। देन हम निकालते हैं arithmetic mean को इन shortcut या फिर AssumedMean मेथड। इसमें हम क्या करते हैं, मीन को एज्यूम करके चलते हैं। सेम इसमें भी हम क्या करेंगे, सबसे पहले continuous series को एक तरीके से डिस्क्रीट सीरीज में कन्वर्ट कर देंगे थ्रू MidValue निकाल कर। तो जीरो टू टेन के बीच में MidValue क्या है, फाइव, टेन से ट्वेंटी के बीच में फिफ्टीन, ट्वेंटी से थर्टी के बीच में ट्वेंटी फाइव, थर्टी से फोर्टी के बीच में थर्टी फाइव, फोर्टी से फिफ्टी के बीच में फोर्टी फाइव। से MidValue क्या होती है, जीरो टू टेन के बीच की MidValue, बीच की वैल्यू आ गई।
वैल्यू फाइव
टेन से ट्वेंटी फिफ्टीन, ट्वेंटी से थर्टी ट्वेंटी फाइव, थर्टी से फोर्टी थर्टी फाइव, फोर्टी से फिफ्टी फोर्टी फाइव। अब यहाँ पर हमने MidValue निकाल ली, बट यहाँ पर shortcut मेथड में हम क्या निकालते हैं, डेविएशन निकालते हैं। डेविएशन हम यहाँ पर क्या निकालेंगे, डिस्क्रीट सीरीज में हम क्या कर रहे थे, एक्स में से माइनस करते हैं ए को, तो यहाँ पर एक्स क्या है हमारा, एम है, तो एम में से माइनस कर देंगे AssumedMean को। तो मान लो हम एज्यूम मानकर चल रहे हैं AssumedMean फिफ्टीन को, तो एम में से माइनस करेंगे AssumedMean फिफ्टीन को। फाइव माइनस फिफ्टीन क्या होगा हमारा, माइनस टेन, फिफ्टीन माइनस फिफ्टीन क्या होगा हमारा, ज़ीरो, ट्वेंटी फाइव माइनस फिफ्टीन क्या होगा, टेन, थर्टी फाइव माइनस फिफ्टीन क्या होगा हमारा, ट्वेंटी, एंड फोर्टी फाइव माइनस फिफ्टीन क्या होगा, थर्टी। ये हमारा क्या आ गया, डेविएशन। अब फॉर्मूले में क्या है, सिग्मा एफ डी, सम निकालना पड़ेगा हमें एफ डी का, Frequency को मल्टीप्लाई करने पड़ेगा डेविएशन से। तो सिक्स इंटू माइनस टेन क्या हो जाएगा, minus sixty, five into zero zero, four into ten forty, Three into twenty sixty and two into thirty sixty. तो माइनस सिक्सटी से प्लस सिक्सटी कट जाएगा, सम आ गया हमारा हंड्रेड और Frequency का सम था हमारा ट्वेंटी। फॉर्मूले में पुट कर देते हैं वैल्यू। ए था हमारा क्या फिफ्टीन, सिग्मा एफ डी है हंड्रेड और सिग्मा एफ है हमारा ट्वेंटी। कट कर देते हैं, आंसर आ गया ट्वेंटी, arithmetic mean आ गया ट्वेंटी। स्टेप डेविएशन में निकालते हैं arithmetic mean को। सेम ClassInterval दे रखी है, स्टूडेंट्स के मार्क्स दे रखे होते हैं, MidValue निकालेंगे। जीरो टू टेन के बीच की MidValue क्या है फाइव, टेन से ट्वेंटी फिफ्टीन, ट्वेंटी से थर्टी ट्वेंटी फाइव, थर्टी से फोर्टी थर्टी फाइव एंड फोर्टी से फिफ्टी फोर्टी फाइव। सेम हम यहाँ पर क्या निकालेंगे, डेविएशन निकालेंगे। फिफ्टीन को हम मानकर चल रहे हैं AssumedMean, डेविएशन निकाल लेते हैं। फिफ्टीन माइनस फाइव क्या हो जाएगा माइनस टेन, फिफ्टीन माइनस फिफ्टीन क्या होगा जीरो, ट्वेंटी फाइव माइनस फिफ्टीन क्या होगा टेन, थर्टी फाइव माइनस फिफ्टीन क्या होगा ट्वेंटी, फोर्टी फाइव माइनस फिफ्टीन क्या होगा थर्टी। ये हमारा क्या आ गया डेविएशन। स्टेप डेविएशन निकालने के लिए हम क्या करते हैं, कॉमन फैक्टर से इसको डिवाइड कर देते हैं। अब यहाँ पर कॉमन फैक्टर हमारा क्या है टेन, टेन से हम इसको डिवाइड कर देंगे। माइनस टेन अपॉन में टेन क्या आ जाएगा माइनस वन, जीरो अपॉन में टेन क्या आ जाएगा जीरो, टेन अपॉन में टेन क्या आ जाएगा वन, ट्वेंटी अपॉन में टेन क्या आ जाएगा हमारा क्या टू, थर्टी अपॉन में टेन आ जाएगा हमारा थ्री। अब एफ डी डैश निकालना है, हम क्या करेंगे Frequency को मल्टीप्लाई कर देंगे डी डैश से स्टेप डेविएशन से। तो सिक्स इंटू माइनस वन क्या होगा minus six, five into zero क्या होगा जीरो, फोर इंटू वन क्या होगा फोर, थ्री इंटू टू क्या होगा सिक्स, टू इंटू थ्री क्या होगा सिक्स, माइनस सिक्स से प्लस सिक्स कट जाएगा, सम आ गया टेन, Frequency का सम था ट्वेंटी। AssumedMean लेकर चल रहे हैं हम क्या fifteen, सिग्मा एफ डी डैश आया हमारा टेन, सिग्मा एफ है ट्वेंटी एंड कॉमन फैक्टर लिया है हमने क्या टेन, कॉमन फैक्टर हमारा क्या है टेन का है, ठीक है। काट देते हैं हम इसको फाइव, आंसर आ गया ट्वेंटी। किसी भी मेथड से निकालो सेम ही arithmetic mean निकल के आएगा। ये था हमारा क्या arithmetic mean in continuous series. जब हमें क्या दे रखी है ClassInterval दे रखी है, कॉन्टिन्यूसली सीरीज दे रखी है, तो हम क्या करते हैं इसमें MidValue निकाल लेते हैं, एक्स को निकाल लेते हैं। MidValue क्या शो करता है, बेसिकली Average को शो कर रहा है कि सिक्स स्टूडेंट्स के फाइव मार्क्स आए हैं, बराबर बराबर बांटे तो कितना होगा। Average के बारे में मैंने फर्स्ट क्लास में ही तुम्हें डिटेल में बताया था। तो हमने arithmetic mean को निकालना सीखा continuous series में थ्रू DirectMethod। DirectMethod हम जब अप्लाई करते हैं जब हमारे पास आइटम्स जो है वो वेरी फ्यू हो, इसलिए ईजी रहता है कि हम एडिशन करके और Frequency के सम से डिवाइड कर दें। बट shortcut मेथड और एज्यूम्ड मेथड क्या करता है, कैलकुलेशन को थोड़ा इजी कर देता है। कितनी शॉर्ट कैलकुलेशन आई है, कहाँ हमारा चार सौ सम आया था और कहाँ हमारा हंड्रेड सम आया है ना, कैलकुलेशन को इजी कर देता है shortcut mean AssumedMean method. और स्टेप डेविएशन क्या कर देता है, जब डेटा बड़ा हो उसमें कॉमन फैक्टर भी दे रखा हो, कॉमन फैक्टर हमारे यहाँ पर क्या आया था टेन आया था, तो कॉमन फैक्टर भी दे रखा हो, डेटा बड़ा हो तो स्टेप डेविएशन को यूज़ करते हैं। स्टेप डेविएशन भी क्या करता है, कैलकुलेशन को बहुत ही ईजी कर देता है।
तो किसी भी मेथड से निकालो सेम ही arithmetic mean निकल के आएगा। सो गाइज आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.